हेलो नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आपकी पढ़ाई भी निरंतर अच्छे तरीके से चल रही होगी, ये मैं आपसे आशा करता हूं। और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं कक्षा बारहवीं विषय पीसीएमबी कृषि विज्ञान गणित के मूल तत्व आर एस स्टडी बैच में सुपर तैयारी के अंतर्गत हम आपको दो अंकी प्रश्नों के विषय में बताएंगे। दो अंकी प्रश्न इस वीडियो के माध्यम से आपको तैयारी कराएंगे, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आने की आपको इन प्रश्नों में से कोई भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, सभी प्रश्न इनमें से आपको पेपर में देखने के लिए मिलेंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, अभी तक आपने हमारा ये R S study point ten channel like share comment and subscribe नहीं किया है तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपनी जैसी रिक्वायरमेंट के लिए कोई भी आवश्यकता है, किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो हमें इस वीडियो के माध्यम से, कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताएं, जिससे हम आपकी समय समय पर पढ़ाई की स्टडी को निरंतर रूप से बनाए रखें। तो आइए आगे बढ़ते हैं, वीडियो में दो अंकी प्रश्नों के विषय में बात करते हैं और पहला प्रश्न देखते हैं कौन सा प्रश्न है और उत्तर सहित पढ़ेंगे हम। जो आपने नोट्स बनाए हुए हैं यदि आप उनको भी याद कर सकते हैं, यदि वो उसमें लिखा हुआ प्रश्न आपको डिफिकल्ट लग रहा है तो आप सरल तरीके से याद कर लीजिएगा। तो पहली यूनिट का पहला ही प्रश्न की तरफ चलते हैं और प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न होने जा रहा है। ये प्रश्न है, प्रकाश के कोई दो गुण लिखिए। ये पहले भी कई बार पूछा गया है, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। 2024 पेपर की दृष्टि से आप इसे अच्छे तरीके से याद कर लीजिए। मैं इन प्रश्नों को विथ आंसर सहित आपको समझाऊंगा। तो प्रकाश के कोई दो गुण निम्नलिखित हैं। नंबर एक, प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करता है। बच्चों प्रकाश है, प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करता है। नंबर दो, प्रकाश जब किसी चमकदार सतह से टकराता है तो वह उसका कुछ भाग उसी माध्यम में वापस लौट आता है। जैसे मान के चलें, यदि हमने टॉर्च ली और टॉर्च की रोशनी को हमने किसी चमकदार सतह पर उसको लगाया, जैसे दीवार है वो बहुत ही चमकीली दीवार है, उस पर टॉर्च की रोशनी हमने लगाई तो जैसे ही फॉक्स दीवार पर पड़ेगा लेकिन उसका कुछ शेष भाग है जो वापस लौटेगा, अपनी तरफ वापस लौटेगा। तो इसका एक गुण है कि जब प्रकाश जब किसी चमकदार सतह से टकराता है तो उसका कुछ भाग इस माध्यम में वापस लौट आता है। ये इसका पॉइंट है दूसरा। इसके बाद आपका तीसरा पॉइंट है बच्चों, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है, बच्चे प्रिज्म लिखा हुआ है, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो वह अपने साथ अवयवी रंगों में व्यक्त हो जाता है। बेटा कौन से रंगों में व्यक्त हो जाता है? अवयवी। इसीलिए बच्चों इसमें कुछ टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गई है, तो आप इसे सुधार लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट जब ही लीजिए, जब प्रश्न अंत तक कंप्लीट हो जाए उसके बाद ही आप स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको अच्छे तरीके से समझकर पेपर की तैयारी कीजिए। जो आपको 22 तारीख का जो pcmb का पेपर है, उस 22 तारीख के pcmb के पेपर में आने वाले प्रश्न मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ, दो अंकी प्रश्न। बच्चों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं और बात करते हैं। मानव नेत्र के कोई चार भागों के नाम लिखिए। जो हमारे मानव है, आंख में, हमारे शरीर में जो आंख पाई जाती है, मानव नेत्र है जो कि बाह्य अंग है मानव शरीर का, उसमें पाए जाने वाले चार भागों के नाम लिखिए। तो पहला तो भाग है बच्चों इसका कॉर्निया, दूसरा पुतली पाई जाती है हमारी आंख में, रेटिना और नेत्र लेंस और आयरिस। क्या होते हैं बच्चों? ये मैंने आपको यहाँ पे पांच भाग दिखाई बता दिए हैं, कॉर्निया, पुतली, रेटिना, नेत्र लेंस और आयरिस। ये हमारे मानव नेत्र के चार भाग हैं। पांच भाग मैंने बता दिए हैं, आप चार याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, चुंबकीय अक्ष की परिभाषा लिखिए। चुंबकीय अक्ष, तो उत्तर के चुंबक के दोनों ध्रुव, चुंबक के दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा होती है, उसे चुंबकीय अक्ष कहते हैं। तो चुंबक के दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को चुंबकीय अक्ष कहते हैं। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं। प्रश्न है अपना, उदासीन रेखा की परिभाषा बताइए। उदासीन रेखा की परिभाषा लिखिए। तो चुंबक के मध्य भाग से, चुंबक का जो मध्य भाग होता है उससे, चुंबक के मध्य भाग से चुंबक के लंबवत, चुंबक के मध्य भाग से चुंबक के लंबवत गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को उदासीन रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? काल्पनिक रेखा को उदासीन रेखा कहते हैं। Study point ten pcmb classes by R S sir के द्वारा pcmb बताई जा रही है। इंपोर्टेंट प्रश्न हम लेकर आए हैं इस वीडियो के माध्यम से सुपर तैयारी में। बच्चों अगला प्रश्न है, विद्युत बल रेखाओं के कोई दो गुण लिखिए। मैंने आपको यहाँ पे तीन गुण बताए हैं। विद्युत बल रेखाओं के कोई दो गुण लिखिए। तो यहाँ पे देखते हैं, विद्युत बल रेखा धनावेश से प्रारंभ होती है। कहाँ से बच्चों प्रारंभ होती हैं? धनावेश से प्रारंभ होती हैं और ऋणावेश कहाँ पे बच्चों? ऋणावेश पर समाप्त हो जाती हैं। यहाँ पे क्या लगाना है? ऋणावेश। तो चुम विद्युत बल रेखाएं होती हैं जो धनावेश से प्रारंभ होकर ऋणावेश पर समाप्त हो जाती हैं। पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, विद्युत बल रेखा चालक के लंबवत होती हैं। विद्युत बल रेखाएं जो होती हैं जो चालक के हमेशा लंबवत होती हैं। और नंबर तीन, विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है प्यारे बच्चों, आप इसे विद्युत बल रेखाएं पूछा गया था पिछले सेट में और अर्धवार्षिक त्रैमासिक परीक्षा बच्चों की हुई थी, उनमें भी यह प्रश्न आया था। तो विद्युत बल रेखाओं के कोई दो गुण लेकिन लिखिए। इसमें मैंने आपको तीन गुण बता दिए हैं, दो अंक की प्रश्न है, दो अंक का प्रश्न आएगा। और प्यारे विद्यार्थी इस बात को ध्यान रखें कि मैं इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रश्न आपको पढ़ा रहा हूँ वो सभी प्रश्न दो अंक के प्रश्न हैं। अगला प्रश्न है, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? तो किसी विद्युत क्षेत्र के समान, किसी विद्युत क्षेत्र के समान विभव की विभव की बिंदुओं के मिलाने वाले काल्पनिक पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहते हैं। तो कह सकते हैं किसी विद्युत क्षेत्र के समान विभव के बिंदुओं को, समान विभव के बिंदुओं को मिलाने वाले काल्पनिक पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहते हैं। काल्पनिक पृष्ठ को समविभव पृष्ठ कहते हैं। अगला प्रश्न है, समविभव पृष्ठ के दो गुण लिखिए। समविभव पृष्ठ है उसके दो गुण लिखने हैं। तो समविभव पृष्ठ के कोई दो गुण निम्नलिखित हैं। नंबर एक, दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं। दो समविभव पृष्ठ होते हैं वो एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं। नंबर दो, विद्युत बल रेखाएं समविभव पृष्ठ के लंबवत होती हैं। दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं और विद्युत बल रेखाएं समविभव पृष्ठ के कैसी होती हैं बच्चों? लंबवत होती हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, किण्वन की परिभाषा। किण्वन की परिभाषा इसे इंग्लिश में फर्मेंटेशन कहते हैं बच्चों। F E R M E N T A T I O N, fermentation कहते हैं किण्वन को, इंग्लिश में फर्मेंटेशन कहते हैं। तो देखते हैं किण्वन वह रासायनिक क्रिया है। क्या है बच्चों ये? किण्वन वह रासायनिक क्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिकों को, जो कार्बनिक यौगिक जटिल होते हैं, कठिन होते हैं, उनको सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति में, सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति एवं एंजाइमों के द्वारा धीमी गति से सरल यौगिकों में अपघटन किया जाता है, उसे किण्वन कहते हैं। तो किण्वन वह रासायनिक क्रिया जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिकों को सूक्ष्म जीवों की उपस्थिति एंजाइमों के द्वारा धीमी गति से सरल यौगिकों में अपघटन किया जाता है, किण्वन कहलाता है।
तो कह सकते हैं जैसे आपने देखा होगा दूध है, दूध है, दूध से जब दही बनता है, दही बनता है तो यह एक किण्वन की क्रिया द्वारा बनता है। अगला पॉइंट है बच्चों, किण्वन के लिए कोई दो अनुकूल परिस्थितियां लिखिए। किण्वन है, किण्वन के लिए कोई दो अनुकूल परिस्थितियां लिखनी लिखना है तो उत्तर है किण्वन की कोई दो अनुकूल परिस्थितियां निम्नलिखित हैं। नंबर एक, ताप। यहाँ पे किण्वन लिखना है बच्चों। किण्वन की क्रिया ताप पर निर्भर करती है। किण्वन की क्रिया है वो किस पर निर्भर करती है? ताप पर निर्भर करती है। इसके लिए अनुकूलतम ताप कितना होना चाहिए? 25 से 35 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। कम से कम ताप 25 से 35 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। यदि इससे अधिक हो जाएगा, 35 से 35 डिग्री सेल्सियस से जो इसका ताप है वो अधिक होगा तो किण्वन की क्रिया है वो समाप्त हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी, किण्वन की क्रिया नहीं होगी। अगला पॉइंट है बच्चों इसमें सांद्रण। किण्वन क्रियाओं के लिए तनुकरण, किण्वन की क्रियाएं होती हैं उसके लिए तनुकरण 8 से 10 अनुकूल होता है। तनुकरण है वो 8 से 10 अनुकूल होता है। अधिक सांद्रण विलयन में किण्वन क्रिया नष्ट हो जाती है। इससे अधिक सांद्रण जो विलयन होगा तो उसमें किण्वन की क्रिया है वो नष्ट हो जाएगी। अगला प्रश्न R S study point ten P C M B classes by R S sir. जैव रसायन किसे कहते हैं? जैव रसायन किसे कहते हैं? वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है बच्चों। जैव रसायन किसे कहते हैं? तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवित प्राणियों के रासायनिक संगठन, संरचना एवं उसमें होने वाले विभिन्न रासायनिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं बच्चों? उसे जैव रसायन कहते हैं। तो विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवित प्राणियों, कैसे प्राणी होने चाहिए? जीवित, जीवित प्राणियों रासायनिक संगठन, उसका जो रासायनिक केमिकल ऑर्गेनाइजेशन है, केमिकल कंपोजिशन है, रासायनिक संगठन, संरचना एवं उसमें होने वाले विभिन्न रासायनिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। क्या किया जाता है? एवं उसमें होने वाले विभिन्न रासायनिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है तो उसे जैव रसायन कहा जाता है। क्या कहता है? जैव रसायन, बायोकेमिस्ट्री। लो आ गया ये वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, जैव रसायन का महत्व। जैव रसायन का महत्व निम्नलिखित है। नंबर एक, कोशिका के गुणों के अध्ययन में। कोशिका होती है, कोशिका में जो गुण होते हैं, कोशिका के गुणों के अध्ययन में जीव विज्ञान ने नई नई खोजें की हैं। जै कोशिका के गुणों के अध्ययन में जीव विज्ञान उसने नई नई खोजें की हैं। नंबर दो, रोगी जंतु चिकित्सा लाभ हुआ है जैव रसायन से। जो जैव रसायनों से रोगी जंतु हैं चिकित्सा में लाभ हुआ है। और नंबर तीन, जैव रसायन के उपयोग से फ़सलों का उत्पादन में वृद्धि हुई है। जैव रसायन का उपयोग करने से फ़सलें हैं उसके उत्पादन में भी वृद्धि हुई है। बच्चों अगला पॉइंट है, मानव नेत्र तथा कैमरे में दो अंतर बताइए। इसमें प्रश्न पूछ रहा है क्योंकि दो नंबर का प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, मानव नेत्र एवं कैमरा में अंतर बताइए। तो उत्तर देखते हैं, मानव नेत्र एवं कैमरा में दो अंतर निम्नलिखित हैं। तो पहला पॉइंट है, मानव नेत्र में बना प्रतिबिंब पूर्णतः दोष मुक्त होता है। मानव नेत्र में जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है बच्चों? पूर्ण दोष मुक्त होता है, उसमें कोई भी दोष नहीं पाया जाता। जबकि कैमरा में बना प्रतिबिंब पूर्णतः दोष मुक्त नहीं होता है। इसमें दोष मुक्त होता है, इसमें दोष मुक्त नहीं होता है। अगला पॉइंट है बच्चों दो, मानव नेत्र में नेत्र लेंस की फोकस दूरी बदली जा सकती है। मानव नेत्र है उसमें जो नेत्र लेंस की फोकस दूरी को बदला जा सकता है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी बदली जा सकती है, जबकि कैमरे में कैमरा लेंस की फोकस दूरी नहीं बदली जा सकती। कैमरा में जो कैमरा लेंस की फोकस दूरी होती है उसे नहीं बदल सकते हैं बच्चों। नंबर तीन, मानव नेत्र में रेटिना में बना प्रतिबिंब अस्थायी होता है। मानव नेत्र में जो रेटिना में जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है बच्चों? वो अस्थायी होता है, जबकि कैमरे की फिल्म में जो बना प्रतिबिंब स्थायी होता है। जैसे आपने देखा कि अपन मानव अपन किसी आदमी को देखते हैं, पहचानते हैं, तो दे आंखों के माध्यम से देख लेते हैं तो अपन कभी उसको भूल भी जाते हैं, लेकिन जो कैमरे में जो कैद होती है तस्वीर, वो प्रतिबिंब जो बनता है वो स्थायी बन जाता है। अगला प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, वर्ष 2024 22 फरवरी में जाकर इस प्रश्न को देखते हैं, दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं? क्या कहते हैं बच्चों? दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं? तो दूरदृष्टि दोष क्या होता है कि वह दोष जिसमें पीड़ित मनुष्य को दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है। दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तुएं दूर दृष्टि में तो मान के चलो दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती हैं, लेकिन पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, तब इस प्रकार का दोष को कहते हैं दूरदृष्टि दोष। क्या कहते हैं बच्चों? इस प्रकार के दोष को दूरदृष्टि दोष कहते हैं। दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई दें और पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं दे तो उसे दूरदृष्टि दोष कहते हैं। इसे अपन एक ट्रिक के माध्यम से याद कर, कर सकते हैं कि जैसे दूरदृष्टि दोष है, दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तु, दूर की वस्तु है वो दिखाई देती हैं। ठीक है बच्चों, दूर की वस्तु तो दिखाई देती हैं और पास की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती, तो इस प्रकार का दोष है वो दूरदृष्टि दोष कहलाता है। अगला प्रश्न, study point R S study point ten P C M B classes by R S sir, अस्थायी चुंबक की परिभाषा लिखिए। तो चुंबक मैंने आपको बताया कि वह पदार्थ जो चुंबकीय वस्तु लोहा निकल कोबाल्ट को अपनी ओर आकर्षित करता है उसे चुंबक कहते हैं। चुंबक दो प्रकार की होती हैं, स्थायी चुंबक और अस्थायी चुंबक। लेकिन यहाँ पे अपन देखते हैं अस्थायी चुंबक की परिभाषा बतानी है। अस्थायी चुंबक की परिभाषा यहाँ पे आपको बतानी है। किसकी बतानी है बच्चों? अस्थायी चुंबक की परिभाषा बतानी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अस्थायी चुंबक किसे कहते हैं। तो अस्थायी चुंबक वह चुंबक होती है, अस्थायी चुंबक वह चुंबक होती है जिसका चुंबकत्व शीघ्र नष्ट हो जाता है। क्या होता है बच्चों? अस्थायी चुंबक वह चुंबक होती है जिसका चुंबकत्व शीघ्र नष्ट हो जाता है, उसे अस्थायी चुंबक कहते हैं। जैसे विद्युत चुंबक अस्थायी चुंबक का उदाहरण है। अब जैसे मान के चलें कि अस्थायी चुंबक जिसका चुंबकत्व शीघ्र नष्ट किन का होता है, कि जैसे अपन विद्युत चुंबक है, पंखा है, पंखा जैसे मान के चलें अपने पास एक पंखा है, लाइट आने पर पंखा पंख पंखा का जो प्लग लगाते हैं, इसको इलेक्ट्रिसिटी जोड़ते हैं, पंखा की जो पंखड़ियाँ हैं, जो इसकी पंखड़ी लगी हुई है, मोटर लगी हुई है, वो घूमने लगती है। क्या करने लगती है? घूमने लगती है। जैसे ही हम उससे विद्युत धारा कनेक्शन हटाते हैं तो वो बंद हो जाता है। तो उसमें क्या होता है कि जो कॉल लगे रहते हैं अंदर पंखे में, जो पंखा भरा रहता है कॉपर या एल्यूमिनियम को, तो उसमें जो रॉड होती है वो उसमें चुंबक बनाती है, चुंबक बनाती, चुंबक बनती है तभी वो रॉड घूमना स्टार्ट करती है। तो यह एक अस्थायी चुंबक है। अस्थायी चुंबक, विद्युत चुंबक अस्थायी चुंबक का उदाहरण है। ठीक है बच्चों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए जिससे उनकी भी पढ़ाई अच्छे तरीके से बनी रहे। अगला प्रश्न है, स्थायी चुंबक किसे कहते हैं? मैंने आपको अस्थायी चुंबक पहले बताया था, ठीक उसी के अपोजिट है। तो वह चुंबक जिसका चुंबकत्व तो शीघ्र नष्ट नहीं होता, उसमें क्या होता है? शीघ्र नष्ट हो जाता है। लेकिन इसमें शीघ्र चुंबकत्व तो शीघ्र नष्ट नहीं होता है, उसे स्थायी चुंबक कहते हैं। जैसे स्टील, कोबाल्ट, कोबाल्ट, निकल आदि जो स्थायी चुंबक के प्रमुख उदाहरण हैं। वह चुंबक जिसका चुंबकत्व तो शीघ्र नष्ट नहीं होता है स्थायी चुंबक कहलाते हैं। जैसे स्टील है, कोबाल्ट है, निकल है, ये क्या है? स्थायी चुंबक है। ये इसके प्रमुख उदाहरण हैं स्थायी चुंबक के।
अगला प्रश्न है, विद्युत विभव को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। विद्युत विभव है उसे प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। तो विद्युत विभव को प्रभावित करने वाले कारक निम्नलिखित हैं। नंबर एक, चालक का आवेश। किसी चालक पर जितना अधिक आवेश होता है उतना ही अधिक उसका विभव होता है। तो चालक का आवेश क्या होता है? किसी चालक पर जितना अधिक आवेश होता होगा तो उतना ही उसका, उतना ही अधिक उसका विभव होगा। नंबर दो, चालक का आकार। किसी चालक की सतह का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा, किसी चालक की सतह का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा उतना ही उसका विभव है वो कैसा होगा? कम होगा, उतना ही उसका विभव कम होगा। नंबर तीन, चालक के चारों ओर का माध्यम। चालक के चारों ओर का माध्यम, यदि चालक को निर्वात से परावैद्युतांक वाले माध्यम में ले जाया जाए, यदि किसी चालक है तो उसको निर्वात से परावैद्युतांक वाले माध्यम में ले जाया जाए तो उसका विभव घट करके घटकर एक केल्विन रह जाता है, एक केल्विन भाग रह जाता है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न, किण्वन के दो उपयोग लिखिए। तो किण्वन है, किण्वन का उपयोग किस किसमें किया जाता है? तो किण्वन के दो उपयोग निम्नलिखित है, ये गलत है। यहाँ पे किण्वन के दो प्रमुख उपयोग निम्नलिखित है। नंबर एक, शर्करा और स्टार्च से। शर्करा होती है, शर्करा और स्टार्च से एथेन एल्कोहल बनाने में किण्वन का उपयोग किया जाता है। स्टार्च और शर्करा से एथिल एल्कोहल बनाने में किण्वन का उपयोग किया जाता है। नंबर दो, बैक्टीरिया के द्वारा एसीटोन बनाने में, बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु होते हैं, तो उनके द्वारा एसीटोन बनाने में किण्वन का उपयोग किया जाता है। नंबर तीन, बेकरी के उद्योग में किण्वन का उपयोग किया जाता है। बेकरी का उद्योग होता है, बेकरी जहाँ पे बेकरी बनाई जाती है तो उसमें भी किण्वन का उपयोग किया जाता है। तो इसके तीन प्रमुख उपयोग हैं, जैसे नंबर एक है शर्करा और स्टार्च से एथिल एल्कोहल बनाते हैं किण्वन के द्वारा। नंबर दो, बैक्टीरिया के द्वारा एसीटोन बनाने में किण्वन का उपयोग करते हैं। नंबर तीन, बेकरी बनाने वाले जो कारखाने होते हैं, उद्योग होते हैं, उनमें किण्वन का उपयोग होता है। जैसे आपने देखा बेकरी में क्या क्या आते हैं, जैसे पेटीज है और उसके अलावा अपनी पपड़ी है और मतलब जितने भी इस तरह के पदार्थ होते हैं खस्ता वाले, तो वो बेकरी में आते हैं। तो बेकरी बनाने में, बेकरी जितनी बनती हैं जैसे पेटीज, पेटीज है, पपड़ी, मतलब इनको बनाने में किण्वन का उपयोग होता है।
प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। वैसे तो मैंने आपको इस वीडियो के जितने भी प्रश्न हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे का चयन क्यों किया था? दसवीं कक्षा में भी ये आता है और बारहवीं में भी आपको देखने को मिलेगा, दो अंक का प्रश्न है। तो मेंडल ने मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चयन निम्न कारणों से किया। नंबर एक, मेंडल मटर का पौधा एक वर्षीय होता है। कैसा होता है बच्चों? मटर का पौधा एक वर्षीय होता है, तो इसीलिए मेंडल इसने इसको चयन किया। नंबर दो, मटर के पौधे का जीवन काल अत्यंत छोटा होता है। मटर का पौधा जो होता है उसका जीवन काल कितना होता है? अत्यंत छोटा होता है। नंबर तीन, मटर के पौधे में आसानी से पर परागण कराया जा सकता है। मटर का पौधा एक वर्षीय होता है, मटर के पौधे का जीवन काल अत्यंत छोटा होता है, मटर के पौधे में आसानी से पर परागण कराया जा सकता है। इन्हीं कारणों से मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चयन किया था। तो प्यारे बच्चों, मैंने आपको दो अंकी प्रश्न इस वीडियो के माध्यम से आपको टोटल दो अंकी प्रश्न सत्रह प्रश्न बताए, जो कि इन इन प्रश्नों के उत्तर सहित मैंने आपको कवर कराए हैं। इन सभी प्रश्नों को अच्छे तरीके से आप पढ़ लीजिए और आपकी परीक्षा की तैयारी बहुत ही अच्छी होती रहेगी। और मैं आशा करता हूं कि यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जिस वीडियो की मांग कर रहे हैं, जिस पढ़ाई के लिए आप वीडियो चाहते हैं उसे भी बताएं, जिससे आप यदि कमेंट बॉक्स करेंगे तो हमको भी पता चलेगा बच्चे पढ़ रहे हैं और हमारा भी हौसला बढ़ता रहेगा।